अब उनकी तब्यद कैसी है? कुछ बहतर हुई? बहतर है, होश में आ गई है मैं उनसे मिल सकता हूँ? फिलहाल नहीं, वो आपसे मिलने से कासर है यानि वो मुझसे मिलना नहीं चाहती है? वो कह रही है कि फिलाल उनका आपसे मिलना मुमकिन नहीं वो चाहती है कि चन्ड रोज अपने खुदा के साथ खल्वत में रहें वो तन्हा रहना चाहती है आपको उनकी यपास समझ में आई? मेरी समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा नहीं आप से मिलने के लिए उनकी वो बेताबी और नहीं इश्टनाब मेरा खायल है मैं जुलाखा के इस कैफियत को बाखू भी समझ सकता हूँ उन्हें तनहा छोड़ दें मेरे खायल में उन्हें खुदा के साथ राज और नियास के लिए तनहाई की जरूरत है मामला क्या है? मुझे तो कुछ बताएं खुशा नसीब जुलाखा के ये साहदत हर किसी को नहीं मिला करती वो सालों मारी मारी फिरी घर घर तलाश किया तब कहीं जाकर दर यूसुफ पर पहुंची है खस्ता और दर्मानदा देदार यूसुफ के उमीद में दक्कल बाब किया लेकिन वो जिसने दर्वाजा खोला यूसुफ से कहीं ज्यादा खुबसूरत हस्ती थी जिसने जुलेखा को कुबूल किया इनसाफ तो ये है के यूसुफ कुजा और जिबाए मुतलक खालिक यक्ता कुजा मुझे कोई हक नहीं कि मैं उस रिनायत खुदावंदी पर जिसने जुलेखा को नसीफ हुई हस्त करूँ हस्त करना आसनात के शाहिन निशान है भी नहीं जुलेखा पर तो रश करना चाहिए वो दूसरे माशुक के साथ खल्वत गुजी हैं और मेरे ख्याल में ये खल्वत नशीनी और वज्द की कैफियत उन पर चालीस रोज तक तारी रहेगी चालीस रोज? हाँ, इससे पहले वो खल्वत नशीनी तर्क नहीं करेंगी साल हाँ साल, उन्होंने आपका इंतिजार किया है अब आपकी बारी है कि आपको चर्शा उनका इंतिजार करें आज भी वो लोग नहीं आए आप रोग क्यों रही है माँ, कारवावलों ने बताया तो है वो भी आजाएंगे, घबराने के कोई बात नहीं तो कहा है, आए क्यों नहीं अभी तक आजाएंगे आप लोग अकेले क्यों आ गए? थोड़ा इंतिजार कर लेते ताके फरदनदानी याको भी साथ ही आ जाते अगर हम लोग किनान जल्द ना लोड़ते तो आप सब लोग भूग से मर चुके होते दूसरे ये, कि हमें ये नहीं मालूम था कि हमें वहां मज़ीद कितना लुगना होगा वो लोग उन्हें ले गए और फिर हमारी मुलाकात ही नहीं हुई वोग शुके कि अधान लोग कि अधाम होगा वोग भी स्वारा वोग अधानफी जा होगगाँ लोग सब्सक्राइबरबरा तो आप से सबस्तरखबरे नहीं होगा excited देख रहे हो, हुजरे के पास कुछ लोग हमारे मुनतसर खड़े है हाँ, अगर मैं गलत नहीं देख रहा, तो बाबा भी निज़र आ रहे है ये धूल कैसी है दीना? वो ही लोग है, हाँ, ये उठती हुई धूल चोपायों की ही है आगे, वो लोग आगे, दादा जान, वो लोग आगे आगे, आगे, वो लोग आगे कारवाओ वाले आगे, चलो उनके इस्तक्वाल के लिए चले चलो उनकी मदद करे होएं भोगूर słश प्कलो के लिएícia खोड़ बागे, आगे, वो के लिएचों सहराओ दुछ प्के प्के कि चलोавать आगए नभी खुदा हमारे बेटे आगए सलाम सलाम आप लोग इतनी देर से क्यों आए सांस तो लेने दो फिर वज़ा भी बता देंगे शलें खुदा कई शुक्रे देखा हाला कि बाबा उन लोगों के आने से बहुत खुश है लेकिन फिर भी उनसे मिलना नहीं चाहती वो तो जाहिर है वो इनसे नाराज जो है विन्यामीन बागी लोग भी आ गए मैं बाबा के बाज जा रहा हूँ भी प्टा escape भी नाराज जास है दो पहुशेचक सला05why हम वरापस में ठीक है सलाव सब ठीक ठाहिए सैंजिए कुस्त velvet वो ठीक है जाओ जाओ सलाम सलाम जाओ सलाम मैरे बच्चों हम तो फरिशान हो गए थे सलाम हमारा कोई कुसूर ना था हम तो मिसर पहुंचते ही गंदूम खरीद कर फौरान वापस लोड़ना चाहते थे लेकिन अजीज मिसर नहीं रोक लिया यानि हमें अपना महमान बना लिया था अजीज मिसर को हम किनानि भाईयों की पजीराई करने के शौक हो गया था यह तो अगर हम अजीज मिसर से आप लोगों के इंतिजार, भूक और परिशानी करना कहते तो उई अब हमें यहीं नहीं आने देते बाबा कहाँ है जिस रोज से आप लोग गये हैं तब से परिशान इस रास्ते पर आंखे लेगाए बैठे रहें खास दोर पर उस तो जब कि नानी आप लोगों के बगार वापिस लोट कर आए तो बहुत परिशान हुए अभी तब तो यहीं थे जब तुम लोगों के तरफ से आसूदा खातिर हो गये तो अपने हुज्रे में चले गये हाहा हम ने देखा था उन्हें यानि बापा अब भी हमसे नहीं मिलना चाहते वह अपर है में शामिल समझे हमें खुशी है कि फर्दंदान याकुब खेलिये से पहुंच गजार है याकी खुटा आपको सलामत रखे लोगों से कहिए के वापिस किनान चले चली आए वापिस किनान चले अगर वो मिलना नहीं चाते तो तुम लोगों का फर्द बनता है कि उनसे मिलने जाओ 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 जाकर उनकी एहवाल पूर्शी करो यह बात तो है बाबा हमें अंदर आने की अजाज़त है हम अंदर आ सकते हैं दुरूद खुदावन बर नभी खुदा सलाम नभी अल्ला दुरूद बर नभी खुदा सलाम बर पयाम बर खुदा दुरूद बर नभी खुदा सलाम बाबा सलाम बाबा दुरूद खुदावन ओ तुम सब पर खुशों के लौट आए हम सब भी बहुत खुश हैं कि हमें दुबारा आपकी जारत नसीब होई अमीद है नभी खुदा खेरियस से होंगे हम परिशान थे आने में देर क्यों करती अजीजे मिसर ने हमें रोक लिया था मेरा मतलब है हमें अपने पास महमान किया था हमें बहुत इज़ट दी ये वो गन तुम्हें जो अजीजे मिसर ने हमें दी है बहुत उम्दा और लजीज है मसरूर कुन खुश्बूए कितनी निशादा वर्द नवीद हयात दे रही है इस कंदुम से बड़ी मानूस से खुश्बू आ रही है गोया किनानियों को जिन्दगी लोटाती है अजीजे मिसर तमाम मसाफिरों को इसी तरह नवास दे और ख्याम उताम करवाते हैं या सिर्फ तुम लोगों के साथ ही ऐसा किया है क्योंकि दूसरे किनानियों के साथ तो बजाहर ऐसा कुछ नहीं किया नहीं सिर्फ हम पर ही इनायात थी उनकी उन्होंने पूरे तीन रोस तक अपने गसर में हमारी बहतेरीन पजीराई की तुम लोगों ने पूछा नहीं कि एक ही शेहर के बाचिंदों से ये दो तरह के रोईयों की वज़ा क्या है वो कह रहे थे ये खुसूसी बरताओं हमारे यक्तापरस होने की वज़ा से है नहीं ये नहीं हो सकता तुम्हारे दीगर तमाम किनानी हम सफर साथी भी यक्तापरस थे नहीं नहीं यकिनन कोई और वज़ा होगी उन्होंने तो हता अपने मुशिरे खास को हमारी पजीराई पर मामूर कर रखा था मिसर एक अजीम सल्तनत और अजीसे मिसर एक अजीम और साहिब कुद्रत शक्सियत हैं फिर भला उन्हें बेवकट चराओं से क्या सरूगार उनकी ये लुट्फोए नायात या तो अजरूए हिकमत थी या अशनाई क्या तुमने उन्हें पैचाना या उन्होंने किसी किसम का इजहार अशनाई नहीं किया नहीं किसी किसम की शनासाई का इजहार नहीं किया अलबता मुझे और रुबीन को ऐसा लगा या तो हम उने जानते हैं या पिर हमने उन्हें कहीं देखा है हमने बहुत सोजा लेकिन हमें कुछ यादी नहीं आया उन्होंने इन इन आम और क्राम के वस तुम लोगों से कुछ नहीं चाहा कोई तवक्व, सवाल, तकाजा नहीं नहीं वो इन तमाम चीजों से बेनियास थे बहला वो हमसे क्या चाहेंगे हालांकि हजीज़े मिसर एक महरबान और फायाज इनसान थे लेकिन फिर भी हमें ज़्यादा गंदुम नसीब नहीं हुई अगर आप और बिन्यामीन भी होते हैं तो हमें दो हिस्से ज़्यादा गंदुम मिल जाती कोई बात नहीं अगर हर दफ़ा इतनी गंदुम भी ले आए तो हमारे गुसारे के लिए काफ ही होगी अगले साल का फिर देका जाएगा कि मशियत खुदावंदी क्या होती है लेकिन अगली बार कोई इमकान नहीं है बाबा बशर्ट ये कि बिन्यामीन को भी अगली बार अपने हमरा मिसर ले जाएगा तो तुम लोग भी गंदुम लेने नहीं जाओगे नहीं बाबा शर्मून का ये मकसद नहीं था उन्होंने ये कहा है कि अगली बार अगर अपने छोटे भाई को अपने साथ लेकर नहीं आए तो आप लोगों को गंदुम नहीं दी जाएगी उन्हें कैसे पता चला कि तुमारा कोई और भाई भी है और वो भी तुम सब लोगों से चोटा उन्हें हमारी बातों से पता चला था हमने उन्हें बताया था कि हमारा एक जही बाफ और एक छोटा भाई है लहाजा उनका भी इससा दे दीजे वो हम पर शक करने लगे थे बाबा कि हम उनकी महाबवतों का नाजायस फाइदा उठाना चाह रहे हैं हाँ बाबा उनका ख्याल में हम ज्यादा गंदुम लेने के लिए जही बाफ और एक छोटे भाई के उन्हें का दावा कर रहे है हमने उन्हें बहुत यकीन दिलाया लेकिन उन्हें ने हमारा यकीन नहीं किया कहने लगे कि अगर आप लोग सच बोल रहे हैं तो अगली बार अपने छोटे भाई को भी अपने हमरा लाए ताके तज्दीक हो और कहा कि अगर अपने भाई को अपने हमरा नहीं लाए तुम मिसरानी की अजाज़त नहीं, बसूरत अदीकर गृफदार कर लिये जाएंगे। महाल है, महाल है कि मैं बिन यामीन को तुम लोगो के हमरा बेचू, ये अपने सेंज से निकाल दो। खुद को संभालिये बाबा। हुआ है और! मैं बिन आफ हो हिएंगे। को तुम मैंने सेंगे कgens देणिट धुम मैं वाल मैं 800 लावशं था यू ड्लाए ंर कि अ जियो कर गो ए किल दो है और सकति मारि Speechish ए उटैंजू ये सिके गंदुम की बुरी में क्या कर रहे हैं और वो भी इतने हैं सारे तुम लोग अपना काम करो, मैं अभी आती हूँ ये आपको कहां से मिले हैं ये सिके मुझे गंदुम की बुरी से मिले हैं गंदुम में? ये तो वो ही सिके हैं जो हमने मामुलीन को गंदुम की तीमत के तोर पर अदा किये थे ये हमारे ही तो सिके हैं, थेली नहीं पहचान रहें हाँ वाकई, ये तो हमारे ही है गोया अजीजे मिसर ने हमें गंदम बिला मुआफ़ा दे दिये कहीं उन्होंने खलती से तो नहीं रख दिये कोई शक नहीं कि ऐसा आमधन किया गया हो क्या मालूम उनका मकसद हमारा इमतान लेना हो शायद अजीजे मिसर ये जानना चाहते हो कि हम इस अमानत को इस्तमाल कर लेते हैं या उन्हें वापस लटा देते हैं कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम लोगों ने धोका दही से गंदम के कीमत अदाना कियो आप ने हमें हराम खुरी के तर्वित नहीं दी बाबा हम आपको यकिन दिलाते हैं बाबा कैसा कुछ नहीं है हमें इसके मुतालिक कुछ पता नहीं है इसका मतलब तो ये है कि अजीजे मिसर ने तुम लोगों को इस तरह दुबारा मिसर आने की तश्वीख दिलाई है लेकिन क्यों? हाँ आखिर क्यों? अजीजे मिसर तुम लोगों को दूबारा बनाने के अतने मुश्टाव क्यों है क्या कहस कि आन मालू क्रिशा है हमें नहीं पता ते। या हो सकता है उनका ये अखदाम ना सिर्फ ये कि उनके मुश्टाव नहीं और का इशारा है बलके अजीजे मिसर की अदम दिल्चस्पी और बेरक्बती और बेजारी की तरवी शारा है क्योंकि जिन से राजी हुआ करते हैं उनका माल भी खाबिल गुबूल होता है और जिन से राजी नहीं हुआ करते हैं उनके माल को वापस लुटा दिया जाता है जैसे खुदा बंदे मुताल अपने जिस बंदे को पसंद करता है उसके आमाल को खुबूल कर लेता है और उसे नामाय आमाल में लिख देता है और जिसे वो ना पसंद करता है तो उसकी इतातों रियाजतों और अबादतों को यक सर्रत कर देता है मुबादा अजीज मिसर का गंदुम की बोरी में सिकों को यू चुपाना तुम लोगों को अपने दर्बार से धुतकार देने का इशारा हो ऐसा नहीं है अजीज मिसर तो हमसे मिलने के बड़े मुश्ताक थे अगर हम लोग इसराद ना करते तो वो इतनी जल्दी हमें छोड़ने वाले नहीं थे अगर हमारे सिके कुबूल ना करना हमें कुबूल ना करना होता तो फिर इतनी मुहबत और मेमान नावाजी किस लिए थी अगर ऐसा है तो फिर जान लो कि अजीज मिसर के जहन में जरूर कोई मनसुबा है वो मेमान नवाजी, वो इस्ज़त और इक्राम, गंदुम की खीमत का वापस लुटा देना और सबसे एहम बिन यामीन से मिलने पर बज़ित होना ये सब किसी मनसुबे की तरफ इशारा करता है जो अजीज मिसर के जहन में पनप रही है उमीद तो ये ही है कि इसमें उनकी कोई बनियती शामिल नहो लेकिन आपको नहीं लगता कि ये सिक़्े अजीज मिसर के हुसन नियत की घमाज है और बिन्यामीन से मिलने पर इसरार को क्या कहोगे अगर बिन्यामीन के हवाले से आप हम पर अइतमाद ना करें तो आप हक बचानी पे लेकिन अजीज मिसर के हुसन नियत पर कोई शक नहीं नहीं इस सब के बावजूद मैं बिन्यामीन को तुम लोगों के साथ किसी सूरत प्रिसर नहीं भेजूगा ठीक ही तो कह रहे हैं बिन्यामीन को उनके साथ भेजने में हर्जी किया है इसलिए के उन्होंने युस्फ के हवाले से किये गए गुनापर अब तक इसारे निदामत नहीं किया है जो इसारे निदामत ना करे क्या मालूम कि वो शक्स वहीं खलती दुबरा नहीं दो राएगा अगर गंदम खत्म हो गई तो क्या होगा फिर हम क्या करेंगे बाबा वो जब ही यूसुफ की याद को ठीक तरह से भुला नहीं पाए है भला किस तरह अगले सफर में वो बिन्यामीन को हमार साथ भेज सकते हैं वो मजबूर हैं वगरना अजीजे मिसर हमें हर्किस गंदम नहीं देंगे या यानी बाबा मजबूर हैं कि एक बार फिर अपने जिगर गोशुके बेडियों के हवाले करते हैं लेकिन हम कोई बेडिये तो नहीं है एक बार जलती हो गई हो गई लेकिन अब बिन्यामीन के हवाले से तो कोई गलती का एरृदा नहीं रख़ता है या हमारे तॉबा कर लेने से, या हमारे इजारे पशेमानियों से, या फिर तमाम हकीकत बियान करके अपनी गलती को मां की मांग लेने से हमारे बाबा ने किस कदर इलते जाकी, कि हम हकीकत बियान कर दें, और अपने गुना से तॉबा कर ले लेकिन हमने क्या किया? हाँ, हाँ वाकई, हमने क्या किया चालीस साल होने को आए बाबा को यूसफ के फिराक में अंगारों पर लोटते वे देख रहे हैं लेकिन हम अपना मुँ नहीं खोल रहे हैं अब मैंसे कोई एक भी हकीकत बियान कर देता तो उने इस घंज से तो निजात मिल जाती तुरूद बर्द जनाब युदार सीफ तुम पर भी खुदावण का दुरूद हो तक्रिफ तो महसूस नहीं हो रही नहीं आली जनाब नभी खुदा के घर के निगराने करना तो बड़ी साहधत की बात है सिर्पास गुजार हो खुदावण आपको सलामत रखे दुरूद बर्द नभी खुदा इंतिजार फर्माया जा रहा है दुरूद हो मिर अच्छी और महरवान आसनात पर और बानु जलाखा के क्या ख़बर है उसी तरह इबादत में मसरूफ है बहुत कम बोलती है, कम सोती है खाने से भी कोई खास रखबत नहीं रखती दुरूद बर नभी ये खुदा आप पर भी खुदावण का दुरूद हो बानु जलाखा के लिए है जी आली जनाब, शायद वो चंदलुक में तनावल कर लें बानु जलाखा के लिए है बार्साहर दर्चट एक वार्च सिर्भर बार्च सिर्भर बार्साहर बॉतकी बार्साहर नए जो कर दोंने कर दो दो होगा बाल में इंक रूं घक आल मुझे हैरत है कि आप उनकी आमद पर शुरू ही में मुद्वज़ा क्यों नहीं हुई मुझे बिलकुल भी उनकी आमद का पता नहीं चला लेकिन बानू पहले तो आप दूर ही से उनकी इबू महसूस कर लिया करती थी आज वो आपके पास आये थे लेकिन आपको उनकी आमद का एहसास ही नहीं हुआ उस वक्त मेरा माबू तो माशुक यूसफ था लेकिन आप मुझे कहीं बेहतर माबूद परस्तिश के लिए मिल गया है आप तो उनकी दुसरे से बात क्यूं नहीं की की थी तुम्हें सुनाई नहीं थी मामला क्या था? मैं कुछ समझ नहीं पाई कुछ नहीं फिलहार उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया जाए उन्हें इस वक्त तनहाई की जरूरत है खादमाओं को भी बाहर बुलवा लें उनकी मौजूदगी जलेखा की खल्वत में खलल पैदा करेगी मैं तो समझ रही थी कि आप दोनों ने आपस में कोई बात नहीं की हालकि काफी राज और नियाज हुए हैं बस हम में ही सुनने के सलायत ना थी आप तो खुद महर में राज हैं और बाखुबी सुनाई भी देता है खुद को कम मत समझें दस्त परवर्दा हूँ मैं नभी खुदा की जो कुछ भी हूँ आपी की बदालत हूँ हुआ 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 है गंदुम बस इतनी ही रह गई है यह गंदुम दो तिन दिन से ज्यादा हमारी धरूरत पूरी नहीं कर सकेगी अगर गंदुम ना हुए तो मजबूरन हमें भेड़े जबा करने पड़ेंगी लेकिन फिलवक्त हम उनके दूदही पर ही तो गुजारा कर रहे हैं मेरे दादा इबराहीम मेरे चचा इसमाईल को गुर्बानी के लिए ले गए थे खुदावन ने इस गुर्बाने का हुक्म दिया था जब खुदा ने देखा कि मेरे दादा ने अपने बेटे इसमाईल को जबा करने का कतई इरादा कर लिया है तो उनकी गुर्बानी को गुबूल कर लिया और इसमाईल की जगा खुर्बानी के लिए एक भेड़ को बेज दिया उसके बात से मेरे चचाँ अज़त इसमाईल को सभी उल्ला कहा जाने लगा जब इबराहीम इसमाईल से दस्परदार हो गए तो खुदा ने भी इसमाईल वापस लुटा दिया जब दो खुदाँ जब दो खुदाँ आज़ता है जब दादी को शाहिए मुझे कोई काम है अब तुम जा सकते हो अब एपने घर चाओ सलाम मेरे बच्चों सलाम सलाम क्या हुआ तुम फिर ऐसी हालत में चल्ले पिनने लगी जल्दी हमें अपने इन जिगरवोशों को मरतबा देखना पड़ेगा वोही बच्चे जो इस वाद खुशी खुशी खेल कोद में मसरूफ हैं अनकरीब मुरके बिस्मिल की तरह हमारी आँखों के सामने तर्पेंगे और हम कुछ ना कर सकेंगे मैं क्या करूँ आया मैं मुकस्र हूँ अब जादा गंदुम नहीं बची घर में अगर जल्दी गंदुम का देजाम ना किया गया तो हमें खुद को मुसिबत व्ली तैयार कर लेना चाहिए रूत पर नबी खुदा सलाम बाबा सलाम बाबा सलाम बेटा कोई कोशिश क्यों नहीं करते क्या मुंतजर हो के एकाद तुम्हारे बच्चों को बारी बारी तुम से छीन ले तब कोई एकदाम करोगे गंदुम सिर्फ मिसर में दस्तियाब है और वो भी अब हमें नहीं दी जाएगी बाबा यानि अजीजर मिसर बिन यामीन के बगार हमें गंदुम नहीं देंगे तो कोया मुझे अब बिन यामीन और अपने बेटों और पोतों मेंसे किसी एक का इंतिखाब करना होगा बिन यामीन को कोई खत्रा लाख नहीं होगा बाबा आप मुतमें रहें यूसुफ कभी तो कोई खत्रलाहक नहीं था हम आपको यकीन दिलाते हैं यकीन दिलाते हैं कि हम बिन यामीन की इफाज़त करेंगे उसी तरह जैसे यूसुफ इफाज़त की थी अगर बिर्याविन हमारे साथ नहीं गया तो नसी ये के हमें गंदुम नहीं मिलेगी बलके मिस जाना भी खत्रे से खाली नहीं होगा अगर कहत नहोता तो फिर बिन यामीन को साथ ले जाने के लिए कौन सा बहाना बनाते नहीं, मुझे तुम लोगों पर बिलकुल भरुसा नहीं इसलिए उसे तुम्हारे साथ नहीं बेचूँगा बशर्ते के आपके जो भी शर्त होगी हमें खुबूल है बशर्ते के क्या बशर्ते के खुदा को हाजरो नाजर जानकर आहद करो और खुदा के हुदूर में कसब घाओ के बिन्यामी इनको सभी स्यर्त वपस लेकर होगे एद करते हैं हम सब बादा करते हैं हां, बादा करते हैं हां, हम बादा करते हैं हम कौल बेते हैं मिरी बद्वानے माबद предлож gaan ने माबद का क्या जर्किया था नई इस तरह नई तुम सब यहां कर बैठो और बारगाह खुदाबंदी में हातों को आस्मान की तरफ बलंद करके सब कसम खाओ आजो आकर बैठ चाओ हम खुदाबंद मताल की बारगाह में कसम खाते हैं के बिन यामीन की इफाज़त करके उसे वापस बाहिफाज़त बाबा के पास लेकर आएंगे हाँ बाबा हम सब आपसे यह एहद करते हैं कि हमेशा अपनी जान से ज्यादा बिन यामीन की इफाज़त करेंगे हम सब तेरी बारगाह में और तेरे प्यांबर के महजर में एहद करते हैं कि हम अपनी आखरी सांस तक अपने एहद के पासदारी करेंगे और अगर हम अपनी इस कसम पर अमल ना करें तो हम मगफिरत परवर्दिगार से महरूं रहें और अजाब इलाही के सजाबार मैं इस मरतबा अपने बेटे को खुदा के सपुर्द कर रहा हूं तुम लोगों के नहीं और उसी से वापस लूँगा पहले मैंने युस्फ को लावी के सपुर्द किया था और चो कुछ भी हुआ था वो तुम सब जानते हो उमिद्वारों के इस मरतबा उसे कोई नुखसा नहीं पहुचेगा वगरना तुम लोग अपने बाप को जिन्दा नहीं पाओगे आपका खौफ बचा है बापा कोई भी इंसान उस जमाद पर जो बद एहदों पेमा शिकन हो एकमाद नहीं करता आप भग बचाने बें जाओ जाओ और जाकर सफर की तैयारी करो जाओ जो सिके गंदुम की बोरी से वरामध हुए थे उन्हें रख लिया रख लिया है माप फिकर मत करें गुम ना हो जाएं वरना अजीजे मिसर तुम लोग को चोड़ समझेंगे बताया ना समाल कर रख लिये हैं परिशाने के कोई बात नहीं हाँ परिशान मत हुई है पिछली बार तो हमारा हुलिया कुछ मुनासिब ना था हमें क्या मादम था कि किसमत में अजीजे मिसर के महमान बनना लिखा था यह कैसे मालूम कि इस बार भी वह आपindustrie को महमान करेंगे जब तक वह नहीं पूह जाते कुछ नहीं सकते इस बार अजीजे मिस्र हमसे बिलकर बहुत खुश होंगे हाँ जैसे अब तो बड़े जर्वफ्स की लिबास पहन कर जा रहे हैं ना आप लोगो अजीजे मिस्र भी जानते हैं के कहत है हमारे पास इतने हैं तो पहले हम खाने का इंतिजाम करते हैं ना के लिबास का खुदा निगेदार हम रवाना होंगे खुदा निगेदार पगल से औरस्केद सार्णी आपधे टॉर्ड मुझार कम यूरा तोcor JC मैं आप पर तरूत आप जसत पर नभी आप और गृता, ख़दा तुम लोगों की फासद करे दरूद बर नभी खुदा सलम बाबा सलम दरूद बर नभी खुदा तुम पर भी दरूद हो दरूद बर नभी खुदा हमें दूआ नहीं देंगे बाबा खुदा तुम्हें अपने हिवसामान में रखे नहीं मारूम क्यों मैं तुम लोगों के लिए बहुत फिक्र बंद हूँ अभी बिन्यामीन की फिक्र दामन गीर है नहीं इस पार तो मुझे तुम सब की फिक्र हो रही है लगता है कि अजीजे मिसर के जेहन में कोई मनसूब आए बाबा क्या आपके खयाल में वो कोई मसमूब मजाइम रखते हैं अगर ऐसा है तो आप हमारे बच्चों को इस सफ़र पर क्यों भेज रहे हैं नहीं मालूम कि वो क्या एरादा रखते हैं अजीजे मिसर युजार सेफ तो जो चाहे वो कर सकते हैं ऐसे में हम क्या कर सकते हैं इतना तो कर सकते हो कि अजीजे मिसर से आमना सामना ही ना हो ये मुम्किन नहीं बाबा सब हम दसों भाईयों को पहचानते हैं और दरवाजे के मामून तो खास तो और पर तुमने तो बताया था कि तिब्स के कई दर्वासे हैं तूसरे दर्वासे से दाखिल हो जाओ अगर वो कोई गलत इरादा रखते होंगे तो यकीनन अब तक निगेवानों को हम दसों भाईयों के नामों निशान दे चुके होंगे और अगर तुम 11 भाई एक दूसरे के साथ ना हो तब क्या यकीनन उनोंने ताकीत की होगी कि अगर 10 किनारी भाईयों को देगें तो उने मुत्तिला करें हाँ मेरे ख्याल में अगर वो हमें एक साथ नहीं देखेंगे तो हरगिस नहीं पैचान पाएंगे तो ठीक है एक साथ मत जाना तो दो अफराद करके मुक्तलित दर्वाजों से जाओ और नहायत खामोशी से अपने गंदुम लेकर वापस लटाओ इस तरह अगर कोई गलत इरादा रखते भी होंगे तो नाकाम हो जाएंगे ये तो कोई मसला ही नहीं हाँ ये हम कर सकते हैं और गम पैचान ली गए तो उस सूरत में खुद को खुदा के सुबर्द करके सरे तस्लीम गम कर देना उमीद करता हूँ कि बखैरो आफित लाटोगे अपना ख्यार रखना पिन्यामी की हिफाज़त करना अब हम मज़िद किसी रंचो मुसीबत के मुतामिल नहीं हो सकते हैं एहतेहाद करना मेरे बचों आप घब राएजये नहीं मा माच्राय Yusif वर दबारा नहीं दोरा आया जाएगा आप परदुलू द counting वियूं अपना किites आफ मेरे भाबाब आप परिशान मत हूँ वियूं बाबाबा वदा ने चाहत तो कुछ बी नहीं होगग अपना बहुत ख्याल लखना मेरे बच्चे युस्फ के बाद अब मुझे तुम्हारी दूरी परदाश करने की सकत नहीं आपने मुझे खुदा के सपुर्ट किया है तो फिर परिशानी की कोई बात नहीं अपना बहुत ख्याल लखना मेरे बच्चों जरूर खाला जान जरूर मुझे माँ को हो बिन यामीन तुम तो मुझे अपने बच्चों से ज़्यादा हजीज हो जरूर मादरे जान मैंने हमेशा आपको अपनी माँ की तरह ही समझा है जब से दुनिया में आग खोली है अपनी मा की जगा आपको देखाए यकीन जानिए भाई लावी और यहूदा से कहीं बढ़ कर मैं आपको चाहता हूँ खुदा निगेदार खुदा निगेदार खुदा निगेदार अर्वा पस्लाटू दुरूदे खुदावन हो तुम पर अजिजे मिसर की करम नवासी है वो दसके नाने भाई याद है ना जिनके खादरदारी की थी जी जी जनाब मुझे याद है वही न जो आपके पहले महमान हुए थे यहाँ वो जैसे ही आए फिलपो और उन्हें मेरे पास लेकर आना कहना कि अजीजे मिसर को आप लोगों से कोई जरूरी काम है इताद आली जनाब जनाब मालिक पहले ही मुझे यह हकम दे चुके है जनाब अजीजे मिसर का फर्मान पहले ही पहुचा दिया गया है इत्मिनान रखे उन्हें खिबत में पेश कर दिया जाएगा फरकत करें अजीजे मिसर का किनानियों को इतना ज्यादा एहमिये देना बिल खुसूस उन दस भाईयों को अजीब नहीं? हाँ, खास थोर पर उन्हें अपने कस्र में महमान करना किसी भी मुल्क के बाशिंदों को वो इतनी ज्यादा एमियत नहीं देते यकिनन को खास बात है बाबा यूसफ के उस्तख तजर्वे के बाद आप ने बिन्यामीन को भाईयों के साथ क्यों भेज़ दिया? कोई और चारा ना था उसके भाई बिन्यामीन के बगएर हर्किस मिस्र नहीं जाती यानि आप इस बार बिलकुल भी फिकर मन नहीं है? उसकी वज़ा है एक तो ये कि एलिकनार कैसे दो चाह रहे और मैं इस बात से लादानुक नहीं रह सकता दूसरे ये कि पहले मैंने युसर को उसके भाईयों के सपुर्द किया था बिलकुस लावी के लेकिन अब मैंने बिन्यामीन को खुदा के सपुर्द किया है इदर इस तरह आजाओ बाबा के दूरे नजर कहीं कोड़ों की दत में आगाए ना तो बाबा हमें कुसरवा ठेराएंगे वैसे तुमने और तुम्हारे भाई ने इसा क्या किया है जो बाबा इतना ज़्यादा चाहते हैं तुम दोनों को बाबा तो मेरे बाबा है अलबत ताजी से बेसर भी ना देखे ही मेरे इतने गरविदा क्यों हो गए